कैसे हो आप उमिद करती हो कि अच्छ होगी आज के वीडियो में आप जैसे की थमनेल देखके आप समझे गए होगे किस पारे में यह वीडियो है तो आज मैंने आपको स्मोकी लुक बताया है यह जो लुक बताया है यह पार्टी में भी आप कर सकते हो और बहुत ही हीजी कोई भी हाड टेक्निक नहीं बताया है तो आप इसे जरूर ट्राय कीजिए और मेरा लुक कैसा लग रहा है आप कमेंट section में जरूर बताइए कि आपको मेरा लुद कैसा लग रहा है तो अभी तक अपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो प्लीस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए वीडियो को लाइक कीजिए मैं अपने चैनल पर ऐसे इजी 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 बताते रहती हूँ बहुत हार्टी बताती हूँ जितना मुझे आता है मैं कोशिश करती हूँ कि आपको वह समझ में आ जाए तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का यह देखिये है एक पानी का भी चैनल रहता तो उस वजे से मुझे इस टैप के पीमपल्स हो गए तो अभी मैंने डियाओ वाई करकर मेरे पूरे पिमपल्स भी थोड़े कम है तो आज मैं आपको इसी जो मैंने साड़ी पहनी है यह वेस्टन लुक की साड़ी है तो इसी है तो तो इस पे मैं आपको smoky look बताने वाली हूँ, तो तब से पहले मैं अपने face को अच्छे से wash कर लूँगी, वैसे तो मैंने wash कर लिया था, बट फिर से मैं अपने, मेरे face पे कुछ भी make up नहीं है अभी, तो देखिए मैं इस पे अपने face को अच्छे से wash कर लेती हूँ, देखिए मेरे face पे कुछ भी make up अप्लाए नहीं है, देखिए, friends जिनके dry skin है, वो moisturizer ज़रूर लगाई है, तो मैं moisturizer लगा लूँगी सबसे पहले, तो सबसे पहले मैं अपने face को अच्छे से moisturize कर लोगे, क्योंकि मेरे skin बहुत ज़्यादा dry है, और अभी जैसे 30 का सीजन चल रहा है, तो face बहुत fat सा गया है, तो मेरे पास ये Avon का moisturizer है, इसे softner भी कहते है, तो ये skin softner है, and little black grace वाला है, इसका बहुत अच्छा result है guys, ये बहुत अच्छा fragrance भी बहुत अच्छा आता है, और ये face पे भी बहुत अच्छा दिखता है, आप इसे ज़रूर dry केज़े, ये Avon का है, आपके पास जो भी moisturizer है, आप उसे भी try कर सकते हूँ, बट मैं ये try करूँगी, तो मैं थोड़े से ले लूँगी tips पे, और अपने face को अच्छे से moisturize कर लूँगी, बीदी भी निकाल दिखती, एकदम हलके हातों से लगाना है आपको, ज्यादा रगड रगड के नहीं लगाना है, देखिए मैंने moisturizer को लगा लिया है, skin पे, अभी मैं सबसे पहले primer लगाऊंगी और उसके बाद अपना make-up स्टाट करूँ, तो मेरे पास ये वाला है, इसे ले लूँगी मैं, friends, primer लगाने से जो भी हमारे open pores हैं, वो बंद हो जाते हैं, दिखते नहीं हैं, और इससे moist का make-up भी बहुत अच्छा होता है, और long lasting होता है, तो अभी मैं पूरे face पे, primer को apply कर लोंगी पूरे face पे, friends, इसके पहले भी आपने मेरे make-up के जो वीडियो है वो देखे होगे, तो आपको पता होगा कि मैं यही primer use करती हूँ, मुझे यह बहुत पसंद है, और इसका front जो smoothने से बहुत अच्छा है, और इससे बहुत अच्छी skin soft soft लगती है, friends, अगर आप जो मैं product लगाती हूँ, अगर आपको यह लेना हो या आपको पसंद आते होंगे, जो मैं लगाती हूँ, तो मैं description में नीचे डाल दूँगी, कि मैंने कौन-कौन से product से अपने face को make-up किया है, तो आप description में जाके एक बार check कर लीजेता, और friends, मैं यह नहीं बता पाऊँगी कि मैं कहां से, मतलब मैंने कहां से लिया है, या actually friends, मैंने यह local market से ही लिया है, कोई मैंने online shopping नहीं की है, मैं friends, समस्ती हूँ, जो भी हमारे product होते हैं, जैसे make-up related जो product होते हैं, वो मैं online कभी purchase नहीं करती हूँ, बहुत कम purchase करती हूँ, अभी मैं यह brush से concealer लगा लूँ, देखिए, मेरे पास यह याला है, यह glam का concealer है, friends, concealer लगाने से जो भी हमारा eye makeup है, वो बहुत ही उबर के दिखता है, बहुत ही अच्छा दिखता है, इस तरीके से, और अभी blender से मैं इसे थोड़ा सा blend कर लूँ कि, प्रिंट जब भी हम blending से blend कर दें तो ऐसे रगणना नहीं है, बस tapping tapping करके ही आप इसे blend कीजेगा, तो देखिए मेरी eyebrow कितनी sharp दिख रही है, इस तरीके से, मैं compact powder भी लगा लूँगी अभी, और अभी यहाँ पर मैं eye makeup स्टार्ट करूँ तो फ्रिंट जैसे की मेरा आप साड़ी देखने होगे, तो यह ग्रे कलर की साड़ी है और इसमें black का combination है तो इस पर मैं आज smoky लूप करूँगी जो black shadow, आई शाड़ो होता है तो देखिए मेरे पास यह palette है तो इसी से मैं makeup करने वाली हूँ आज, मैं एक ही palette से makeup करने वाली हूँ, कोई भी ज्यादा product मैं यूज नहीं करूँगी तो इसमें gray color भी है और black color भी है ग्रे कलर भी है तो देखिए इस makeup मैं यह color हूँ अभी मैं black color ले लूँगी देखिए इस तरीके से जब भी आप makeup करते हो तो बहुत दीरे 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 इस makeup कीज़े बहुत जल्द बाजी ना करे makeup करने के लिए तो देखिए इस तरीके से मैंने लगा लिया है तो अभी second eyes को भी मैं उसी तरीके से लगा लूँगी जब भी आप eye makeup करते हो तो जो हमारी blending होती है blending करना बहुत important है blending से ही face अच्छा दिखता है और जो makeup होता है वो भी बहुत अच्छा दिखता है blending से और अभी black color ले लूँगी मैं भी देखिए इस तरीके से दिखेगा जब भी आप eye makeup करते हो तो please eye makeup धीरे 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 ही कीजेगा तो फिर से मैं black color को अच्छे से लगा लूँगी किस तरीके से और जैसे कि साड़ी देखिए gray and black दोलों में है तो मैं यहाँ पे gray color का भी combination दूँगी यह बहुत ही अच्छा लगता है तो मैं अपने उंगली के tip से इसमें से gray color लूँगी बस यहाँ पे मैं इस तरीके से dark करूँगी बस क्या किया है मैंने से पूंगली में मैंने जो यह gray color है उसे लिया है पूंगली में और बस यहाँ पे मैंने dark किया है इससे friends लूप और भी अच्छा आता है तो finally मेरा eye shadow लगा के हो गया है अभी मैं काजल लगा लोगी और जो eyelashes है वो लगा लोगी तो यह oriflame का काजल है यह बहुत long lasting है friends बहुत देर तक रहता है और इसका जो quality है वो भी बहुत अच्छी है इस तरीके से और अच्छे से eye brow को feel कर लोगी यह music flower का है friends देखिए आपने मेरे वीडियो देख अगर आप मेरे वीडियो को follow करते होंगी तो आपको पता ही होगा कि मैं यह वाला लगाती हूँ तो इसमें से मैं starting से brown color लगाऊंगी और last में जो है मैं black color लगाऊंगी तो इसमें एक brush भी आता है इसमें black भी आता है और brown भी आता है जो मेरे पास combo अलग इटा यह black है और इसमें brown भी देखिए किस तरीके से अगर मैं starting में black लगाऊंगी तो वो दिखेगा वो ऐसा लगेगा कि मैंने वहाँ पे कुछ लगाया है और अगर मैं ऐसा लगाऊंगी तो यह naturally लगेगा यहां से मैं black पदल को लगा लूँगी तो यह भी इस तरीके से ले लूँगी इसमें मैं और इस तरीके से लगा लूँगी देखिए फ्रेंट्स यह लगाने से हमारे थ्रेडिंग में एक proper shape आ जाता है और यह दिखने में भी बहुत सुंतर दिखता है तो देखिए इस तरीके से तो फाइंडरी मेरा eye look हो गया है बस अभी liner और जो liner लगाने करे गया है और mascara लगा लोगी तो सबसे पहले तो मैं makeup करने थी हूँगी तो मैंने primer लगाया था तो अभी मैं वहां पे foundation लगा लूगी तो friends यह मेरा HD का color से इसका foundation है इसका जो coverage है वो बहुत अच्छा है तो यह इसे जो भी हमारे pimples है यह जो दाग दिंक रहे है यह थोड़ा इसे कवल कर लेता है तो मैंने इसकी quantity इसकी दिन ले ली है और अभी इसे में डैप-डैप करके लगा लूगी पेस पे और अभी मैं beauty blender से अच्छे से ब्लेंड कर लूगी देखिए friends मेरी half skin ये skin देखिए और ये skin देखिए तो ये इसी तरीके से coverage इसका अच्छा है प्रेंड हम अक्सर मेकव करते हैं तो face का ही करते नेक कर है जाता है तो प्लीज ये गलती आप ना कीजेगा तो मैं नेक पे भी लगा लूगी तो देखिए गाइस ये बूरा मेरा लूग अभी मैं इसके उपर compact powder लगा लूगी और cut crease कर लूगी और उसके बार देखिए कैसा लूग आता है तो ये भी color sense का ही मेरा compact है अगर आप beginners हो आपको makeup बिल्कुल भी नहीं आता तो मेरे जो tips है वो जरूर फॉलो कीजे आपको दीरे-दीरे करके आ जाएगा मुझे भी पहले makeup नहीं आता था मैं दीरे-दीरे करके ही सीखी हूँ एकदम से कोई भी चीज नहीं सीख पाते हैं तो आप गडबडी ना कीजएगा makeup दीरे-दीरे ही सीखा जाता है जैसे आप makeup करोगे आपको तभी पता चलेगा ना हमारी यहां पर mistake हुई है हमारी यहां पर mistake हो गई है आप अगर करोगी ही नहीं मुझे makeup नहीं आता अगर आप ऐसा ही सोचोगे तो आपको makeup बिल्कुल भी नहीं आने वाला है तो प्लीज आप try कीजे छोटी-छोटी चीज कीजे चोटी-छोटी चीजों को try कीजे और friends आप color science की product use कीजे color science की product बहुत ही affordable rate में मिल जाएंगा आपको ज्यादा महेंगे भी नहीं है और उसके friends foundation and compact है उसी से बहुत अच्छा रहेंगा तो आप प्लीज वही use कीजे और मैंने जिसे यह दिखाया है तो यह music flower का बहुत अच्छा है अगर आप beginners हो तो आप इसे दरूर try कीजे तो देखिए मैं अभी compact लगा ले रही हूँ मैंने बोला था नेक को नहीं छोड़ेंगे तो नेक को भी powder लगा लूँगी मैं compact लगा लूँगी देखिए तब प्यारा लग रहा है face मेरा फ्रेंड्स जैसे वे हम यह जो foundation लगाते है जो मैंने आपको गल्दर से इसका पॉट्रिंग अगर नाम क्या है तो आप जरूर इसे ट्राइक किजिए का तो गाइस अभी बारी आती है हमारे लिप्स्टिक की तो जैसे मैं मैं आज ब्लैक जैसे मैं स्मोकी लूप कर रही हूँ तो मैं ब्राउन कलर का ही लिप्स्टिक लगाऊंगी तो देखिए तो मैंने लिप्स्टिक भी लगा लिया है और अभी मैं लैशेस लगा लूगी आई लैशेस तो देखिए अगर आपको लैशेस लगाना बिल्कुल भी नहीं आता है तो मेरा वीडियो है इस विशेपे की आई लैशेस कैसे लगा है आप उसे ज़रूर चेक कीज़ेगा आपको प्रॉपरली आई लैशेस लगाना आ जाएगा तो देखिए मैं ये लैशेस लगाने वाली हूँ अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा होगा तो प्लीज लिंक में नीचे डाल दूँगी आपको वीडियो दरूर देखिएगा इसे मैं ले लूगी तो देखिए अबी मैं इसे लगा लूँगी तो इस तरीके से अई लगा लेंगी और ये मेरा हैशटी का कलर सेंस का मसकारा है इसे लगा लूँगी मैं इस तरीके से और फ्रेंट्स लाइनर आई लाइनर लगा लूँगी देखी ये तो ये इस तरीके से दिखेगा अभी मैं फिर से काजल जो है थोड़ा और गाड़ा कर लूँगी इस तरीके से लुक दिखेगा कुछ तो फाइनली मेरा ये लुक करेट हो गया है अभी मैं बालों को ओपन ही रखूं कि बालों को कोई भी हैरस्टैल नहीं ये था मेरा फाइनल लुक अगर मेरा लुक आपको पसंद आता होगा अगर मेरा लुक आपको पसंद आता होगा लिए इस वीडियो को लाइक कीजे फ्रेंड्स हम जैसे योटूबर है हमको बहुत महनत करनी पड़ती है इस सब चीजों के लिए तो प्लीज लाइक कीजे चैनल वीडियो को और सस्क्राइब कीजे मेरे चैनल को तो फ्रेंड्स इसी तरीके से सिंपल सिंपल कंटेंट पे आपके लिए लाते रहोगी तो जल्दी मिलते हैं नेक्स वीडियो साथ सब तके के लिए बाई टेक केर